Anuradha Vedic astrology में आप सबका अभिनंदन। आज हम बात करते हैं बुध की और जो वो रेट्रोग्रेड अभी हो रहा है स्कॉर्पियो साइन में। आप ऐसा भी ले सकते हैं कि ट्रांजिट में तो हो रहा है, लेकिन यदि किसी का बुध रेट्रोग्रेड है स्कॉर्पियो में तो वो भी क्या रिजल्ट्स दिखाता है, उस पर भी हम चर्चा कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि बुध जो है वो कम्युनिकेशन के प्लैनेट है। बुध जो है वो यंग है, बहुत जल्दी जल्दी काम करते हैं, बहुत क्विक रिजल्ट्स दिखाते हैं और वो फाइनेंस के बारे में भी बताते हैं, वो आपकी पढ़ाई के बारे में भी बताते हैं, क्योंकि कुमार अवस्था की वो उसकी जो ग्रास्पिंग पावर होती है वो बहुत स्ट्रांग होती है। अब हम बात करते हैं स्कॉर्पियो साइन की। वृश्चिक राशि में जो है वो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो दबी हुई होती हैं, उजागर नहीं होती हैं। आपके सबकॉन्शियस माइंड से कनेक्ट करता है वृश्चिक साइन, जो चीज़ बहुत आपके दिमाग में भी बहुत परतों के नीचे जो कहीं किसी कोने में दबी हुई होती है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है। और वो दूसरों के अनअर्न्ड गेन्स यानी अनअर्न्ड फाइनेंसेस के बारे में भी वृश्चिक राशि बात करती है। इन सबको यदि मिलाकर हम बात करें तो देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि यदि वृश्चिक राशि में बुध वक्री हो रहे हैं तो वो क्या रिजल्ट देते हैं। लेकिन उससे पहले आप सबका धन्यवाद कि आपने हमारे यूट्यूब और स्पॉटिफाई चैनल्स को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब किया। यही नहीं, वहाँ आपने अपने सुझाव और कमेंट्स भी लिखे। यदि आपने हमारे चैनल को शेयर, लाइक, सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से करें और बेल आइकन भी याद से दबाएँ ताकि आपको अपडेट्स निरंतर मिलती रहे। बुध जो है वो कुमार उसको बोलते हैं क्योंकि वो एक यंग सा बच्चा है और बहुत जल्दी चीज़ें करता है, लेकिन जब वो वक्री हो जाता है तो उसकी स्पीड जो है वो कहीं कम हो जाती है, लेकिन उसके बहुत सारे और गुण उजागर हो जाते हैं। कम्युनिकेशन का कारक माना गया है बुध को, और ऐसे लोग जो होते हैं उनकी कम्यू जब बुध वक्री होता है तो उनकी कम्युनिकेशन जो है वो कहीं ना कहीं कमती रहती है, बहुत ज़्यादा उनको बोलना पसंद नहीं होता है। और यदि ये स्कॉर्पियो साइन में बुध कम्यू रेट्रोग्रेड होता है तो ऐसे लोग, स्कॉर्पियो साइन ऐसे भी ऑब्जर्विंग का साइन है और बोलते कम है ये लोग, तो ऐसे भी व्यक्ति जो है उसके कम्युनिकेशन में बहुत ही अंतर आ जाता है, वो कमती बोलने लगता है। लेकिन कभी-कभी इस चीज़ को लोग दूसरा भी ले सकते हैं, कुछ बुरा भी मान सकते हैं या उसको दूसरे ढंग से इंटरप्रेट भी कर सकते हैं, जिसके कारण आप में और दूसरों में कहीं दूरियां पैदा न हो जाए। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो व्यक्ति को लोगों से क्लियर कर लेनी चाहिए कि भाई मैं बोलता ही कमती हूँ, किसी के साथ मैं कर्ट या बदतमीज़ी नहीं कर रहा हूँ। वो व्यक्ति, आपको ये भी समझना पड़ेगा कि वो व्यक्ति हो सकता है ट्रांजिट्स के कारण भी कमती बोलते हैं या आपस जानबूझ के भी ऐसे इन जनरल भी कमती बोलते हैं। मरकरी जो है वो थॉट्स को बताता है और जब आ, हम स्कॉर्पियो साइन की बात करते हैं तो वो आपके हिडन थॉट्स होते हैं। आप देखेंगे बहुत बार बचपन में या कभी कोई इंसिडेंट होता है जो आपके ऊपर एक छवि छोड़ जाता है, लेकिन जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हैं वो छवि धुंधली होती जाती है और लेकिन वो दिमाग के किसी कोने में बहुत नीचे अपना घर करके रखती है। तो इस समय वो जब Mercury रेट्रोग्रेड हो रहा होता है स्पेशली स्कॉर्पियो में, तो वो सबकॉन्शियस माइंड से वो सारी चीज़ें जो है वो बार बार बाहर निकल कर आती हैं। उन चीज़ों को किस तरह से हैंडल करना है और यदि खासकर वो कुछ ऐसी अप्रिय बात हो तो उस लिए, उसके लिए आपको अपने आप को भी मजबूत करना और उस सिचुएशन को हैंडल करना, उस थॉट को हैंडल करके अपने आप को हील करना है और फिर उस थॉट को छोड़ देना है ताकि लाइफ स्मूथ हो सके। मर्क वापस मैं कहूँगी कि स्कॉर्पियो जो साइन है वो हिडन है और मर्करी फाइनेंस का कारक है। रेट्रोग्रेड मर्करी आप देखेंगे जनरली फाइनेंसेस को स्टोर करता है और ये समय है कि आप अपने फाइनेंस, जो जिस व्यक्ति का Mercury रेट्रोग्रेड होगा वो व्यक्ति अपने फाइनेंसेस को बार-बार देखता भी है। और यदि जनरल में भी, स्कॉर्पियो में भी Mercury रेट्रोग्रेड है तो ऐसे व्यक्ति को बहुत ज़रूरी है कि वो अपने फाइनेंस को, हर व्यक्ति को अपने फाइनेंस को एक बार देखे, समझे और उनको रीवैल्यूएट करे कि कहाँ क्या लगाना चाहिए, कहाँ से क्या निकालना है और मेरी फाइनेंशियल सिचुएशन क्या है। इससे उसको बहुत स्ट्रॉन्ग रिजल्ट्स मिलने की संभावना है, बहुत अच्छा वो काम कर सकता है। <clears throat> एक और चीज़, जब Mercury रेट्रोग्रेड होता है और वो हिडन फाइनेंसेस बता रहा है स्कॉर्पियो के साथ, तो आपके पास यदि कोई पैसा ऐसा है जिसका आपने बुक्स में अकाउंट नहीं किया तो उसके बारे में भी आपको सोचना चाहिए कि आपको उसको कहाँ यूज़ करना है, उसकी किस तरह से, ताकि उसकी वैल्यूएशन जो है बढ़े। अभी इन्वेस्ट नहीं करना है, जब मर्करी डायरेक्ट हो जाएगा तब इन्वेस्ट करना है, लेकिन अभी एक प्लान बनाना है क्योंकि ये मर्करी जो है वो आपके प्लानिंग स्टेज को भी बताता है। स्कॉर्पियो जो है वो हीलिंग साइन है और मर्करी आपका जो है वो एक्सीडेंट्स ये सब भी बता सकता है। रेट्रोग्रेड मर्करी में यदि आपका रेपिटेटिव कोई एक्सीडेंट कुछ हुआ है तो ये आपको हील करने के लिए बहुत समय देता है और आपको बहुत गहराई तक अपने आप को रिजुविनेट करने का की संभावना बताता है।
रिलेशनशिप्स में मर्करी बहुत क्विक होते हैं, लेकिन एक रेट्रोग्रेड जब मर्करी जा रहा होता है, थॉट प्रोसेस जब आपका जा रहा होता है, तो यहाँ पर आपको अपने रिलेशनशिप्स के बारे में, क्योंकि काल पुरुष कुंडली के छठे भाव का स्वामी, यानी जो हो सकता है कि आपको अपने स्पाउस के साथ दूर विच्छेद कर सकता है, तो काल पुरुष कुंडली के छठे भाव के स्वामी होने के कारण और अष्टम भाव में होने का कारण ये बताता है कि रीवैल्यूएशन ऑफ रिलेशनशिप्स, आप अपने रिलेशनशिप्स को देखें कि आप किस तरह से उनको वापस ठीक कर सकते हैं या वापस उनको एक सही मुकाम पे ला सकते हैं। ये समय बहुत अच्छा है। फाइनली यदि आपके पास चैलेंजेस हैं, कम्युनिकेशन में इश्यूज हैं, तो अभी वो उनको समझें, अपने कम्युनिकेशन को सही करें। और documents very important, last but not the least, कि कोई भी डॉक्यूमेंट बिना पढ़े साइन नहीं करें। अपने ट्रैवल प्लान्स को चेक रीचेक करें, क्योंकि मर्करी ट्रैवल्स भी बताता है। रेट्रोग्रेड मर्करी बहुत बार आपको आपके ट्रैवल्स प्लान को प्रॉब्लम में डाल सकता है, तो आप अपने ट्रैवल प्लान्स को बार-बार चेक करें। और यही नहीं, इम्पॉर्टेंटली किसी भी डॉक्यूमेंटेशन के लिए आप बहुत अच्छे से पेपर पढ़ें, read the fine print and then go ahead with it, so that जो हिडन क्लॉजेस हैं जिसको आप अभी नहीं समझ पा रहे हैं वो सही ढंग से आपके सामने आए। ज़रूर लिखकर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।
बेल आइकन को दबाएँ ताकि आपको वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। हमारे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, उन पर कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।